आज हम बनाने वाले हैं पोहा है ना पोहा बनाएंगे यह क्या है और पोहे में क्या क्या डाल रहे हो आप प्याज में नीबू मटर और मुंफली ओके मुंफली कौन सी वाली है यह आपने भून के रखी है चिल कातार की तो आनास्ते मिलेगा हमें पोहा और क्या डाल रहे हो जीरा हल्दी नमाग अच्छा वह डेली मसाले ठीक है आप डालते टेम बताते जाना तेल गारम हो गया अब इसमें डालेंगे अपन थोड़ी सी एक काल सर्सुं डाली अपने भी थोडि सी चाटक ने पर, फिर डालेंगे जीरा डालक ने थोgy इस्टा को भूं जाने के बाद डालोगे जीरा ऐसा आप क्ये डालोगे जीरा, इस जीरे डाल दिया अब डालेंगे ता बस्तरतते और जर्टा deux थोड़ी मिल्ची से की, प्याज, दो मेर्ट प्याज से के, इन्हें कब तक भूलना है, थोड़ी से यह सॉप्ट से हो जाए, बस ज्यादा नहीं भूलना है, तोगो हमें लाल अच्छा नहीं लगता, हलका हलका सा टेस्ट रहे हैं, अच्छा लगता, इसको भूलने में कितना डेंज लगेगा, एक दो मेर्ट लगेंगे लगो, क्या टाला और हरी मटर, हरी मटर भी और पकाई जाए, हाँ, थोड़ी से दो मेर्ट पक जाए जो, और इदा पोहा भी अपने भगो दिया, पोहा का पानी मेर्ट पहले से नहीं भगोया, नहीं, दो कि पहले ही भगोया, क्योंकि यह पतला वाला है थोड़ी पोहा, जयसा पुहा रहता है उसको तब ही गोते हैं, थोड़ी मटर है तो टाइम लगता भी गोनी, पज़ भगोई है कि पोह का पानी निकल दिया, है है अब बत्ले, पानी निकल जाएगा, थोड़ी सा वथ, यसे अब इसमें क्या डालने वाले हो? खली, एक चमट, एक चमट से कम, जरा से कराएं से, इसके राद पूह, तो आपने डाल दिये सारे पूहे अब क्या करना है तोड़ी सा नमक डाले फिर मिक्स करेंगे टेस्ट नुशा नमक डालेंगे अब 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 इसको कितने टैम तक ऐसा घुमाना पड़ेगा बस मिक्स ना हो जब तक मिक्स हो जाएगा बस बंद अच्छा खाली इसको लाइट स्ट्रीम पर हल्का गेस खुल के मिक्स करना है ऐसा अब अब नीबू डाल लेंगे थोड़ी सा अब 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 हरी दनिया को काट के डालना है ओंब अब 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 हरी धनिया को धोलू थोड़े हैं है थोडरा सा हरी धनिया को क्लिन करोंगे और इसके बाद प्र पोह में डाल देंगे और फिर सर्प करेंगे लगा तो पोह अलुंस्ट रेडी है आपका रेडी मार पर शेट całी इसे बोल डालेंगे अपनों फ़ली के दाने होगा हलकी सी चीन और पोहा रेड़ी है सुगर हाँ तो फेंड ओल्मोस्ट दीबा के पोहे बनी ही गए हैं थोड़े रहे गए हैं और हारी मटल कब डालोगे डाल दी अच्छा आप क्या डाल रहे हो मुंफली के दाने यह लास्ट में डालते हो हाँ क्योंकि यह सिके हुए है ना इसलिए लास्ट में डालते हैं गैस को बंद करेंगे अब पूहे को सर्फ करेंगे यह हो गए हैं पोहे रेड़ी हम मेड़ पोहे घर के बने टेस्टी पोहे अच्छा बीस में ऊपर से थोड़ी सी सुगर डालो गए अब के सो यह बने गए टेस्टी टेस्टी पोहे ईपलने के सर्फ करेंगे कि टेस्टी आए हैं पोहे बने लाएंगे